Hello everyone, इस वीडियो में हम study करेंगे important concept of advertising अभी जो पूरी series है उसमें हमने काफी concept को cover किया है लेकिन advertising के कुछ ऐसे important aspect है जो की काफी वार use किया जाते हैं या जिन पर कुछ दिहान नहीं दिया जाता है तो आज उनी कुछ concept को हम इस वीडियो में cover करेंगे तो वीडियो में जो topic cover होने वाले हैं वो है How advertising works जिसे कहते हैं model of effective advertising दूसरा setting advertising objective तीसरा advertising role in marketing mix फॉर्थ और लास्ट feeling and emotions in advertising तो start करते हैं how advertising works है तो how advertising works और model of effective advertising दोनों एक ही बात है यह दोनों यही बताते हैं कि कैसे advertising effective तरीके से काम करती है तो इसमें हम यह 6 stages study करने वाले हैं सबसे पहला है perception perception वो process है जिसमें हम outside environment से information को receive करते हैं receive करने के बाद उस information को organize करते हैं organize करने के बाद उसे interpret करते हैं ताकि हम उस information को meaningful बना सकें जैसे कि इसे एक image से clear करते हैं यहाँ पे एक number है यह number हमारे लिए एक information है अब यहाँ पे दो individuals हैं एक लड़की और एक old person अब यह दोनों इस information को सबसे पहले receive करते हैं और receive करने के बाद इसे interpret करते हैं लड़की का कहना है कि यह 6 number है और old person का कहना है कि यह no number है दोनों ही information को receive कर रहे हैं लेकिन जो उनका interpretation है वो दोनों का अपना-पना अलग-अलग है तो कैसे हम outside environment से information को collect करते हैं उसके बाद कैसे उसे organize करके interpret करते हैं ताकि हम उसमें से कोई meaningful information निकाल सकें उसे कहते हैं perception मतलब की अपना-पना सोचने का नजरिया तो consumers की different perceptions होती हैं product को लेके जिसके लिए वो ज़दा attention pay करते हैं या फिर जिस product को वो like करते हैं advertiser ज़दा से ज़दा attention attain कर सकता है अपने customers की अपने message को creative way में बना के अगर simple words में कहूं तो perception क्या है कोई भी information जो हम receive करते हैं उसे बाद में organize करते हैं अगर वो पहले से organized नहीं हैं बाद में उसे हम interpret करते हैं अपने mind में ताकि हम उस information को meaningful बना सकें यह five senses है जो कि हमारी help करते हैं किसी information को receive करने के लिए हम देखते हैं किसी चीज को touch करते हैं taste करते हैं उसकी sound सुनते हैं smell करते हैं उसके बाद हम information को अपने mind में organize करके उसे interpret करते हैं second है emotional और effective emotional in advertising पे हम अलग से वीडियो बना चुके हैं वो series में आपको available रहेगी जिसका link आपको वीडियो की description में available है इस face में advertiser क्या करता है वो customers में want, desire और liking को जरनेट करता है अगर कोई भी company, organization, advertiser customer को अच्छी तरह से समझता है वो यह जानता है कि उसकी wants और liking क्या है तो वो company के लिए सबसे बड़ा advantage होता है क्योंकि इसकी help से वो एक emotional attachment create कर सकता है अपनी product की अपने customers के साथ तो company का यहाँ पर task होता है कि वो एक strong emotional connection create करे product or services का अपने customers के साथ तो इस image से और अच्छे से समझते हैं mummies खुशियों की recipe तो यहाँ पर Nestle company ने Maggie Nestle का product है तो उसने Maggie की emotional attachment कर दी family के साथ तो इस तरह company एक strong emotional connection create करती है product or services का अपने customers के साथ थर्ड है cognition कैसे एक consumer respond करता है information को learn करता है और understand करता है उसके बारे में यह हमने perception में भी देखा कि कैसे वो information receive करता है उसे organize करता है और interpret करता है लेकिन यहाँ पर हम learn भी करते है और understand भी करते हैं उसे अब यहाँ पर customer product के बारे में हर एक चीज सीखता है वो यह जानना चाहता है कि product कैसा है कैसे काम करेगा इससे पहले कि वो से खरीदे तो cognitive stage यह explain करती है customers को कि कैसे एक product काम करता है और वो उसको क्या-क्या benefits provide करेगा अब जैसे इस image में देख सकते हैं आब different product है एक ही category के एक ही category सारे shampoo product है जिसमें different brands आपको available है dove, trasmapentine, head and shoulder वहीं दूसरी तरफ different flavors भी है एक ही product या फिर brand के अब brands तो काफी है यहाँ पर different products है हमारे पास लेकिन एक ही product या फिर brands के different flavors भी है जैसे head and shoulder में smooth and silk है, classic clean है, refreshing है तो इस stage में वह ज़्यादा deep understanding करता है product के बारे में हर एक चीज अच्छे से जानना चाहता है कि कैसे वह काम करता है और यह क्या-क्या benefit उसे provide करने वाला है fourth है association यह process है जिसमें consumer के mind में एक idea implant किया जाता है अब idea के यहाँ पर क्या मतला है वह हम आगे समझते हैं यह help करता है एक connection create करने की brand और उसके characteristics के बीच में जो यह express करते हैं कि brand की image क्या है, identity क्या है, loyalty क्या है यह उसकी personality क्या है तो यह idea उन्हें consumer के mind में position करना है, brand के साथ जितना हो सके उतना connect करना है क्योंकि हर brand की अपनी कुछ qualities होती हैं जो कि उसे दूसरे brand से different बनाती है तो यह bond or relationship create करना है इस quality के base पर तो जो भी उनकी unique qualities हैं दूसरे brand के comparison में उसके base पर उन्हें एक bond or relationship create करना है consumer के mind में उन्हें connection बनाना है, associate करना है तो अभी तक हमने इस effective advertising के model में क्या क्या किया या फिर कैसे देखा कि advertising कैसे काम कर रही है सबसे पहले advertising attention create करती है consumer में उसके बाद emotionally attach कर रही है उसे अपने साथ अब customer deep understanding कर रहा है, learn कर रहा है, product के बारे में देखना चाता है कि क्या-क्या काम कर सकते है, क्या-क्या benefit मुझे उससे मिलने वाले है associate कर रहा है, यहाँ पे company अपने जितने भी benefits है, brand के बारे में उसे बता के खुद के साथ connected रखना चाता है उसे then last में model के दो point रहे है, persuasion और behavior यह अब देखते हैं कि कैसे काम करते है advertising में तो fifth persuasion है, यह वो process है जिसमें advertiser influence करता है customer को, कि वो अपने attitude को change करे, पिछली stages में हमने देखा कि कैसे advertising influence कर रहे है customers को, सबसे पहले intention grab कर ली customers की, बाद में उसे emotionally connect किया product के साथ, जिससे की customer और ज़दा information जानना चाता है उस product के बारे में, advertiser या organization अपने product की और जदा quality को clarify क ताकि वो और अच्छे समझ पाए brand, services को, अभी stage में advertiser चाहता है कि वो अपने attitude को change करे, क्योंकि वो अब इतनी ज़दा research कर चुका है उस product के लिए, तो क्यों न अब उसे वो खरीदे, तो advertising इसमें attempt करती है, prospective buyer को persuade करनेगी, ताकि वो product को खरीदे, persuasion, journal term में हम कहते हैं कि influence या motivate करना message के receiver को, यहाँ पे message का receiver को है, मारा customer है, कि वो किसी चीज में विश्वास करे, या कोई action ले, जैसे कि अगर आपका पढ़ने का मन नहीं है, अगर आप कोई motivational video देखते हैं, study related, या फिर कोई quote read करते हैं, तो उसी समय आपका मन करता है कि नह आपका मन नहीं था, तो यहाँ पे वो persuasion की activity होगी, क्योंकि उस stage में आप उस message के receiver थे, आपने वो motivational video देखी, तो कहीं ना कहीं उसने आपको influence यह motivate किया, कि आप उस पे कोई action ले, तो customer के case में वो तभी action लेते हैं, जब वो product के message में विश्वास करते हैं, कि जो भी product में information द जा रहा है, attitude को change किया जा रहा है, coca-cola मतलब open a cock, open happiness, मतलब अगर आपको happiness चाहिए, तो मतलब आप coca-cola drink कीजिए, यह trident एक product है, मतलब इसमें छोटी-छोटी capsules type होते हैं, अगर आप इसे चुई करते हैं, तो आपके mouth से sweet smell आती है, तो यहाँ पे इन्होंने use की है, because you can and chew deodorant, आप deodorant तो चबा नहीं सकते हैं, तो इसलिए आप trident को use कीजिए, तो यहाँ पर influence कर रहे हैं, किसी ना किसी तरह या फिर आपको motivate कर रहे हैं, ताकि आप अपना attitude change करें उस product के लिए, अब last है behavior, इसके वारे में हम पहले भी काफिवास study कर चुके हैं, अब यहाँ advertising ने अपना पूरा काम कर दिया है, attitude change हो चुका है customer का, इस stage में आके वो product को खरीता है, advertising की effectiveness हम तभी measure कर सकते हैं, जब customer try करते हैं या फिर buy करते हैं product को, तो अगर customer खरीदेंगे नहीं, या फिर try ही नहीं करेंगे product को, इसका मदलब हमारी advertising सही नहीं थी, तो advertising की effectiveness का हमें प product को या फिर उसे buy करते हैं, try का मतलब है trial, तो trial एक important part है, क्योंकि यहाँ पे customer उस product को use करता है बिना purchasing के, या फिर purchasing से पहले, बिना purchasing या purchasing से पहले मतलब अभी तक खरीदा नहीं है, लेकिन हाँ, हो सकता है कि अगर उसे trial में वो product अच्छा लगा, तो वो से बाद में खरीद तो अगर customer satisfy हो जाता है trial से, तो वो उस product को खरीदता है, अगर नहीं होता है, तो बेशक वो उस product को नहीं खरीदेगा, लनास्ट में जब वो product को खरीदता है, तो purchasing की process easy or hassle free होनी चाहिए, मतलब कोई problem नहीं आनी चाहिए, कोई भी payment करनी है, कि हमारे पास cash का option नहीं है, या credit card का option नहीं है, हर alternative available हो, ताकि purchasing process को हम असानी से पूरा कर सकें, next है, setting, advertising, objective, meaning को अच्छे से समझने के लिए, मैं हाँ पे तीन word underline करूंगा, setting, advertising, objectives, setting का मतलब है, set, standards, goal, specific, task, जो भी आप achieve करना चाहते हैं, उसके लिए आपको कुछ standard, goal या task set करने है, advertising हम काफी study कर चुके हैं, advertising एक बे है, communication का, जहाँ पे advertiser अपने product, service या idea को communicate करता है, अपने target, customers के साथ, different media, channel के तुरू, third है, objectives, objectives हम देख लेते हैं, कि objective क्या क्या हो सकते हैं, तो meaning से पहले, ये जुरूर देखें, objective क्या हो सकते हैं, इसे अच्छे से understand करें, उसके बाद ही meaning को अच्छे से समझ पाएंगे, objective क्या हो सकते हैं, किसी भी advertiser या फिर company के, या तो उन्हें अपने target, customer में अपनी brand की awareness को और ज़्यादा increase करना है, दूसरा, remarket करना है अपने brand या फिर product को, remarket का यहां पे मतलब है, customer आपका product खीदने के लिए आया, उसने आपके product के feature configurations लेकिन वो से purchase किये बिना ही वापिस चला गया, तो दुबारा से उसके mind में positioning करनी है आपके brand की, ताकि आपका brand उसे influence करे और वो से product को खरीदे, तीसरा, company अपने customer base को increase करना चाहती है, या फिर अपने sales को improve करना चाहती है, फिफ्थ है, profit को increase करना चाहती है, फिफ्थ है, प उनको एक need create करना उनके अंदर कि आपको इस product की जरुत है, और इस तरह से आपको ये product beneficial रहेगा, ये benefit आपको provide करवाएगा, सेवन्थ है, promote करना product and services को, तो जितने भी companies के पास different product या services available है, उन सभी को promote करना advertising के तुरू, एट्थ है, किसी भी नए product या फिर service को launch करना, तो आस advertising करना क्यों चाहती है, उसके पीछे का reason क्या है, क्या objective है, उस advertising का, तो ये सारी objective हो सकते हैं, कोई company चाहेगी, उसे customer base बढ़ाना है, कोई sales को जादा increase करना चाहता है, कोई profit बढ़ाना चाहता है, कोई अपने नए product को launch करना चाहता है, तो different different objective हैं, हर company के किसी भी advertising के पीछे, तो meaning की ओर चलते हैं, advertising objective, वो goal या फिर specific task है, जो की हमें complete करने हैं, एक specific time में, ताकि हम अपने desired result को achieve कर सकें, goal और task क्या है, कि हमने छोटे छोटे से goal बना दिये, या task बना दिये, कि हमें अपनी sales increase करनी है, तो उसके लिए ये step हमें perform करने पड़ेंगे, उसके बाद हम अप अपने desired result को achieve कर पाएंगे, उसके बाद हम अपनी sales को increase कर पाएंगे, तो ये objective, बदलब goal और specific tasks हैं, जो के help करेंगे advertiser की, कि वो अपने desire result को achieve कर सकें, advertising objective को हम center point भी मान सकते हैं, क्योंकि company की जितने भी activities हैं, वो सारी इस center point, बदलब advertising objective के इर्द गिर्द घूमती हैं, या फिर उसे complete करने में help करती हैं, advertising objective starting point है, क्योंकि बिना objective के हम activities को manage नहीं कर पाएंगे, हमें काफी difficulty होगी, क्योंकि हम advertising तो कर रहे हैं, लेकिन उसके पीछे का objective क्या है, जब तक हम objective ही define नहीं करेंगे, कि किस purpose से हम अपनी advertising कर रहे हैं, तो सारी activities को manage करना difficult होता है, एक well defined objective company की help करता है, कि वो अपनी actual performance को set standard से compare कर सके, set standard का मतलब है, कि हमारा advertising का objective था, कि हमें अपनी sale 20% से increase करनी है, तो ये हमने एक standard set कर दिया, कि 20% से हमें अपनी sale increase करनी है, अब हमने advertising बनाई, communicate की, और उसके बाद में हमने उसका evaluation या analysis किया, तो हमने ये देखा, कि जो हमारी actual performance है, हमने तो सोचा था, कि 20% increase होगा, लेकिन वो सिर्फ 15% ही increase हुई, या फिर 25% कम ज्यादा, मतलब कि हमें comparison करना है, कि हमारी advertising कैसे रही, set standard के comparison में, तो यहो meaning आपको अच्छे से clear हो चुका होगा, फिर भी अगर कोई query है, तो उसके लिए आप मुझे comment करिएगे, मैं वहाँ प यह तीन टाइप है, जिसे हम one by one study करेंगे, सबसे पहला है, informative advertising, यह सबसे ज़्यादा यूज की जाते है हमारे pioneer or starting stage में किसी भी product की, जब हमें अपने product को introduce करना है, इस advertising का primary aim होता है, किसी भी product को introduce करना और customer को उस product के regarding aware करना कि market में एक नया product available है, दूसरा है, persuasive advertising, इसका use कि जाता है, जब हमारा product competitive stage में होता है, अगर कोई भी product इस stage में enter होता है, तो उसका मतलब यह है कि customer already आपके product के regarding aware हो चुका है, और वो इसे test भी कर रहे हैं, जैसे कि हमने पहला point देखा, informative advertising, उसमें हमारा motive था कि हमें inform करना है, aware करना है अपने customers को, दूसरा है persuasive, इसमें aware हो है, हमारा जो product है, वो competitive stage में आ चुका है, इस stage में company अपने customer के mind में एक strong image बनाता है product के regarding, इससे company को यह help मिलती है, कि वो अपने competitor को cut through करता है, मलब अपने competitor से tough competition में fight करता है, और उसे win करता है, और अपने product की demand create करता है अपने customers में, third point है reminder advertising, जब product आपका enter करता है maturity stage में, आगे समझाने से पहले, मैं आपको यह clear करतूं, कि यह सारी stages को हम product life cycle भी कह सकते हैं, product life cycle को अच्छे से understand करने के लिए, आप YouTube पे search कर सकते हैं, product life cycle by student notes, तो आपको एक video वहाँ पे available हो जाएगा, जिसे आप अच्छे से और समझने के ल stage में enter होता है, यहाँ पे company का अगला काम होता है, उस product के बारे में customers को बार बार remind करवाना, क्योंकि इस stage में customer आपके product के regarding fully aware है, मतलब वो पूरी तरह से aware है कि आपका product actual में है क्या, और वो अब इसे testing नहीं कर रहे हैं, बलकि वो इसे खरीद रहे हैं, और उसे use कर रहे हैं, इस stage में customer एक positive attitude बना चुका है आपके product के regarding और वो आपके product का habitual बन चुका है, तो इस stage में वो आपके product के बारे में aware भी है, वो से purchase भी करता है, वो से use भी करता है, अब आपका काम है बस उसे remind करवाते रहना कि आपका ये product है, ताकि कोई और competitor आपको replace ना करे, example में इसे और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, जैसे कि Coke और Pepsi, ये दोनों आपस में competitor हैं, ये advertising इसलिए show नहीं करते हैं कि उन्हें awareness create करनी है, क्योंकि उसके customer पहले ही aware है उनके product के बारे में और वो उनके brand को use भी करते हैं, मतलब वो उसके product को use करते हैं, उनका काम है उनके product को remind करवाना, ताकि वो अपने brand को customers के mind में position करके रखें, उनका brand हमेशा top पे रहें, क्योंकि माल लीजे, अगर Pepsi अपनी advertising करना बंद कर देती है, और Coke अपने product की advertising लगाता करती रहती है, तो 5 ये 6 मंत के बाद, Pepsi के जो customer हैं, वो भी Coke को prefer करना शुरू कर देंगे, क्य दिखा के अपने product को आपके mind में position कर लेगा, नेक्स्ट एक और topic है, process of advertising objective, तो हमने types में जो same study की है, वही यहाँ पर आएगा, informative, जहाँ पे हम aware कर रहे थे customer को अपने product के regarding, persuasive, जहाँ पे aware हो चुका है customer, लेकिन हम उसे चाहते हैं कि वो हमारे product की testing करे और उसे purchase करे, reminder, यहा पे हमें उसे remind करवा के रखना है, ताकि competitor हमारे product को replace ना कर दे, अपने product के साथ, तो इन तीनों को आप types और process दोनों में same लिख सकते हैं, next है advertising role in marketing mix, तो सबसे पहले introduction देखते हैं marketing mix का, तो marketing mix business और companies द्वारा use किये जाते हैं as a tool, ताकि वो उन्हें assist कर सके, उनकी help कर सके, उ उनके objective को achieve करने के लिए, marketing mix के ये principles controllable variable होते हैं, कैसे, product company या business का होता है, price वो खुद decide करते हैं, target, market और customers कौन होने वाले हैं, वो भी वो खुद select करते हैं, and last में, promotion के tools and technique का, वो खुद selection करते हैं, तो ये 4 piece किसी भी business और company द्वारा controllable होते हैं, उनका पूरा control होता है, इन 4 piece पर, तो marketing mix के ये principle controllable variable होते हैं, लेकिन फिर भी इन्हें carefully regulate करना पड़ता है, ताकि ये हमारे target group की need को meet कर सकें, ये हमारी वो strategy है, जिसे हम use करते हैं, marketing activity को effectively perform करने के लिए, तो अब हम बात करेंगे, advertising role in marketing mix, marketing mix जैसे मैंने बताया, product, price, place, promotion, तो ये 4 points हम study करेंगे, लेकिन पहले topic को हम अच्छे से clear करेंगे कि आखिरकार ये topic है क्या, तो हम समझ रहे हैं, marketing mix में advertising का role, marketing mix हमारे fix हैं, कि ये 4 marketing mix हैं हमारे 4 pieces जिसे कहते हैं हम, इसमें advertising अपनी क्या भूमी का निभाता है, वो हम यहाँ study करेंगे, तो first point में product के साथ दे advertising क्या भूमी का निभाता है product में अपनी, advertising काफी important role play करता है company के product को promote करने के लिए, product एक तरह से company का heart होता है, क्योंकि बिना अच्छे product के company कुछ भी नहीं है, अब product कुछ भी हो सकता है, चाहिए वो services हो या फिर idea ही क्यों नहीं हो, तो advertising help करता है marketer की, कि वो अपने product या services को sell कर पाए, अपने customers को और उन्हें satisfy कर पाए, तो advertising के थुरू marketer information communicate करता है अपने customers के साथ, जैसे की functional feature, product के various features क्या है, benefits क्या है, वो marketer inform करता है अपने customers को, aesthetic design, advertising से consumer को ये information मिलते है, कि product का shape, size, design, color कैसा है, instruction to use, marketer information provide करता है अपने customer को, कि वो कैसे correctly use कर सकते हैं, अपने product को उसकी value increase करने के लिए, अब अगर आप product को अच्छी तरह से use नहीं करेंगे, तो वो खराब होगा, उसकी value अपने आप decrease होगी, तो अच्छे तरीके से आपको कैसे उसे effective manner में use करना है, ताकि वो लंबे समय तक आपके पास रहे, warranty, advertising के थुरू marketer, product के regarding warranty और guarantee की conditions के बारे में बताता है, product differentiation and positioning, advertising के थुरू marketer differentiate करता है, अपने product को अपने competitor के साथ, और एक अच्छी image create करता है, customer के mind में, तो comparison में आता है, product differentiation और अपने mind में एक अच्छी image बनाना अपने product के regarding, वो होता है, product positioning, second point है, advertising and price, price एक important factor होता है, जो की हमारे buying decision को effect करता है, हमें भी अगर कोई product लेना है, तो हम price को काफी ज़्यादा consideration देते हैं, तो हम सब ये ज़रूर जानना चाहते हैं, किसी भी product को finally buy क करने से पहले, कि उस product का price क्या है, sometime advertising में ही आपको बता दिया जाता है, कि जिस product के हम advertisement कर रहे हैं, उसका price क्या है, तो advertising काफी important role play करती है, अपने product के price को determine करने के लिए, इसके factor हो सकते हैं, जैसे कि pricing का method क्या है, तो advertising help करती है, marketer की product के price को determine करने के लिए, और communicate करने के लिए उनके customers के साथ Second point है term offered Advertising में company अपने customer को ये भी information provide करती है कि अगर वो उनको कोई भी term याने की कोई उधार देने वाली है तो उसके बारे में पूरी जानकारी उन्हें बताई जाती है इसमें credit period कि कितने समय तक वो आपको कोई product उधार पे देने वाले हैं उस पे आपको कितना charge देना पड़ेगा आपकी credit limit कितनी होगी और आपको कितने तक का उधार दिया जाएगा तो third है advertising and place Place marketing mix का एक component है इसमें transportation, warehouse, inventory management, channel management include होते हैं अगर आपको इन segments के बारे में अच्छी identification है अच्छी knowledge है, transportation को लेके, channel management को लेके, inventory management को लेके तो आप एक अच्छा और right decision ले सकते हैं Most common channel है consumer goods का वो है manufacturer से wholesaler, wholesaler से retailer, retailer से consumer अब advertising कैसे information provide करती है place के regarding Advertising आपको ये बदाती है कि कितने और कहां कहां पर retail के outlet है Inventory कितनी है, उसकी location क्या है, distribution channel कौन सा है और market coverage कितनी है तो ये सब जानने में advertising help करती है तो fourth point है advertising and promotion तो promotion को हम advertising भी कह सकते हैं कह सकते हैं लेकिन advertising ही है नहीं उससे कुछ हद तक ये different है इसमें कुछ होड tools भी use किया जाते है Company के थूँ अपने product को promote करने के लिए तो advertising यूज की जाती है Companies या businessmen के थूँ अपनी large target audience को promotion के regarding aware करने के लिए ये communicate करती है कि product के क्या-क्या key benefits है और target audience को एक reason देती है कि क्यूं वो सब advantage ले इस promotion की तो advertising का काफी potent role है promotion mix में जो की हम in heading से understand कर सकते हैं तो promotion में जैसे personal selling है sales promotion है publicity है public relation है तो यह आगे four point है promotion के ही यहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे advertising अपना role play करती है इन में तो advertising communication का काम करता है product and services के consumer के साथ तो advertiser different media के through अपने buyer के साथ communicate करता है वो ने advertising message देता है media जैसे की press, magazine और TV तो यहाँ पे advertising बिना personal selling के बिना face to face conversation के personal selling का काम करता है next है advertising and sales promotion sales promotion में company या business एक या फिर कई तरह के offer provide करता है अपने customers को ताकि वो एक favorable purchase decision बना सके offer जैसे की product पे discount देना या कुछ हट तक पैसे की चूट product के साथ कोई gift देना या फिर अलग से coupons प्रवाइड करना ऐसे कई तरीके होते हैं जिससे की company sales promotion करती है इसका purpose या तो customer को inform करना होता है या फिर उन्हें अपने product या services के regarding remind करवाना होता है sales promotion से company image और brand image बनती है advertising sales promotion के मुकाबले ज़्यादा frequent होती है और pt tip होती है next point है advertising and publicity publicity को हम define कर सकते हैं कोई भी ऐसी favorable और unfavorable performance या information किसी product या service के regarding जो किसी commercial news media, radio, tv channel, etc. ने share की हो publicity हमेशा non paid होती है sponsor और advertiser के तरू इसके लिए उन्हें कोई भी पैसे देने की जुरुत नहीं है marketers का हमेशा high control होता है publicity पर बजाए की advertising पर advertising पर जो company है अफ़े control होगा वो देखेगे कि मुझे अपनी advertising कैसे बनानी है जबकि market का control रहता है publicity पर publicity के through वो negative, positive कोई भी information share कर सकते हैं product के regarding क्योंने product ऐसा लगा उसके reviews ऐसे रहे last point है advertising and public relation तो ultimate aim होता है public relation का एक अच्छी image बनाना public के mind में company की public relation को हम refer कर सकते हैं कि इसमें company communicate करती है और relation maintain करके रखती है different public customer के साथ, supplier के साथ, shareholder के साथ employees, government, media, society इन सबसे एक अच्छे relation बनाके रखती है company ताकि public में company की अच्छी image बने तो advertising काफी important role play करती है public relation को बनाये रखने के लिए then last है feeling and emotions in advertising ऐसे advertising जिससे कि हमारे customers share करते हैं product को या फिर उसे खरीते हैं ज्यादा तर या फिर कभी-कभी ये इसे लिए होता है क्योंकि हमारे customers उस brand के साथ emotionally attach होते हैं ये कोई surprising factor नहीं है क्योंकि यहाँ पे customer information पे ज़्यादा focus नहीं करता है वो information से ज़्यादा emotions पर depend रहता है जैसकि मान लिजे आप Samsung brand के साथ emotionally attach है आप कई सालों से उसका mobile phone यूज करते हुए आ रहे हैं अब जब भी Samsung अपना एक नया mobile launch करेगा तब आप information पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे जितना कि आपने first time phone को purchase करते समय दिया था क्योंकि आप जानते हैं कि आप काफी सालों से use कर रहे हैं और Samsung mobile आपको अच्छा लगता है as quality wise, feature wise तो next time जब भी वो launch होगा तो आप एक छोटा सा overview ही लेंगे उपर-उपर से कि RAM कितनी है, battery कितनी है, processor कौन सा है front और back camera के configuration क्या है तो एप छोटा सा overview लेगे, अगर आप देखेंगे कि हाँ ये worth it है मेरे लिए तो आप उसे ख्रीद लेगे आप इतना ज़दा deep में नहीं जाएंगे उस information के कि और भी कौन से नई mobile launch हुए है मुझे उनके साथ compare करना है क्योंकि आप काफी ज़दा emotionally attached हो चुके हैं उस product के तो customer काफी जल्दी influence हो जाते हैं उस advertising को देखके जिस brand के साथ वो emotionally attached होते हैं इसका फाइदा उन्हें ये होता है कि वो जल्दी से अपने decision ले पाते हैं कि उन्हें ये product purchase करना है अब वो जादा इस पे in-depth study नहीं करेंगे वो जल्दी से जल्दी उस product को purchase कर लेंगे एक छोटे से overview के साथ example देखते हैं emotional in advertising में जैसे कि पतंजली है तो पतंजली का क्या एक difference create होता है दूसरे substitute product के साथ कि एक प्रकृति का आशिरवाद है याँपर तो हम कुछ इस तरह से उससे emotional attached हुए है कि पतंजली के जितने भी product होते हैं वो natural होते हैं दूसरी तरफ होलिक्स है parents है अपने बच्चों के साथ emotionally attached है तो वो ये product उने prefer करते हैं Coca-Cola brand है Coca-Cola का मतलब है open a coke, open happiness तो इन product के साथ हम काफी जदा emotionally attached हो चुके हैं तो जब भी हम इनका नया product देखते हैं या कोई advertisement देखते हैं तो हम जल्दी से अपना decision बना लेते हैं कि हमें इस product को purchase करना है यहाँ पर एक और image का use मैंने awareness purpose से किया है जो कि हमारे environment के related है Stop climate change before it change you कि हम climate को change करना रोग दें इससे पहले कि वो हमें ही change कर दें तो मैं यहाँ पर यह जानना चाता हूँ कि अगर आप कोई ऐसे emotional images देखते हैं जो कि हमारे climate, environment के related होती है तो क्या आपका उस पर reaction होता है क्या आप environment को save करने के लिए proper precaution steps लेते हैं या नहीं तो यह मुझे comment करके जुरू बताईएगा तो अब हम देखेंगे कौन से ऐसे factor होते हैं जो हमारे feelings and emotion को effect करते हैं तो यहाँ पे हम यह fourth point discuss करेंगे तो चलिए इन्हे one by one study करते हैं start करते है personality से personality refer करता है individual के differences को कि एक individual दूसरे individual से कैसे different है हर person की अपनी एक personality होती है यह वो pattern होते हैं जो कि यह बताते हैं कि कैसे एक individual सोचता है महसूस करता है और उसके लिए वो कैसे behave करता है personality में include होता है moods, attributes, opinions और यह ज़्यादा तर तब clear होते हैं या express होते हैं जब हम दूसरे लोगों के साथ interact करते हैं अब एक person की personality कैसी है अगर आपको उसकी ज़्यादा clear picture चाहिए तो उसके लिए आपको उस person के साथ interact करना पड़ेगा जैसे कि अगर हम किसी individual को देखते हैं तो उसका चलने का तरीका, कपड़े पहनने का तरीका उससे हम कही बार judge करते हैं कि इस person की या individual की personality काफी अच्छी है तो वो हमने देख के एक तरह से जोसका physical appearance है उससे उसकी personality का अंदाजा लगाया कि वो अच्छी है या नहीं है उसके बाद जब हम उस person से interact करेंगे तो हम ये देखेंगे कि उसका way of thinking कैसा है feeling कैसी है, behavior कैसा है उसके चीजों को लेके opinion कैसे है तो हम ज़्यादा clear में define कर पाएंगे कि उसकी personality अच्छी है या नहीं है तो किसी person में qualities का mixture जो कि उसे different बनाता है दूसरे person से उसे हम कहते है personality तो यहाँ पे advertising में help करता है personality को कि कैसे हम product के बारे में सोचते हैं उसके बारे में क्या feeling है हमारे opinions है इस तरह से जो human personality है वो advertising में help करती है advertiser को second है culture culture include करता है characteristics किसी particular group of people के बारे में language के बारे में religion, social habit, music और arts के बारे में इंडिया इसका सबसे अच्छा example है क्योंकि इंडिया में काफी तरह के culture है यहां पे हर group of people group of people में हम यहां पे दोस्तों के group, family के group या relative के groups की बात नहीं कर रहे हैं यहां हम culture के according people के group बना रहे हैं जैसे कि हर culture का अपना एक हिसाब होता है जिसमें शामिल होता है कि क्या हमें खाना है कैसे खाना है क्या हमें पहनना है कैसे हमें पहनना है हमारी भाषा क्या है शादी का तरीका क्या है म्यूजिक कौन सा सुनना है सही क्या है गलत क्या है हम टेबल पे कैसे बैठेंगे हम अपने विजिटर्स का वेलकम कैसे करेंगे एक्सेक्टरा थर्ड पॉइंट है believability believability का मतलब है सच में विश्वास होना किसी चीज की existence होना किसी चीज पर विश्वास करना कई बार proof के साथ कई बार बिना proof के साथ कि क्या सही और क्या गलत है जैसे कि इसका काफी अच्छा example है गोड भगवान कई भगवान पर विश्वास करते हैं कई विश्वास नहीं करते हैं तो believability हमारे emotional response को काफी ज़्यादा increase करता है अगर customer कुछ चीजों पर विश्वास करता है तो वो उस product को purchase करता है और अपने experience को share करता है तो इसके लिए कुछ product हो सकते हैं head and shoulder, anti-dendruff तो अगर आपको dendruff ज़्यादा होता है और आप head and shoulder को use करते हैं तो आपका dendruff remove होता है तो आपके एक believability बन जाती है उस product के साथ fourth point है empathy empathy का मतलब है emotionally understand करना कि कैसे दूसरे लोग feel करते होंगे उनके point of view से चीजों को देखना imagine करना खुद को उनकी जगा लेकर जैसे कि अगर किसी का accident हुआ है और अगर आप उसे देखते हो तो आपके body के अंदर कुछ sensation developed होती है या फिर दूसरा example हो सकता है कि person है, disabled है तो आप खुद को उसकी जगा रखके देखते हो कि अगर मैं ऐसा disabled होता मुझे कैसा मैसूस होता तो यह चीज़े हैं जो कि empathy बताते हैं कि हम कैसे emotionally understand करते हैं चीजों को यह एक link create करता है हमारे और दूसरों के बीच में क्योंकि यह हमें यह बताता है कि as individual हम कैसे understand करते हैं दूसरों को same वैसे ही experience करके जैसा वो experience करते हैं अगर हमारी empathy ज़ादा होगी और हम दूसरों की situation को ज़ादा अच्छे से understand करते हैं तो हमारा emotional response भी ज़ादा high होगा जैसे कि इसका एक example हो सकता है कई बार आप advertisement देखते होंगे disabled person है उनके लिए donate केजिए education के लिए donate कीजे animals protection के लिए donate कीजे climate protection के लिए donate कीजे तो अगर आपकी empathy ज़ादा है तो आप वहाँ पर donate करना चाहेंगे और अगर आपकी empathy low होगी तो आप यही कहेंगे खुद कमाओ, खुद करो यहाँ पर अगर हम donate करेंगे तो हमारा पैसा waste दी जाएगा तो अब कुछ advantages देखते हैं emotion की advertising में सबसे पहला है, यह inspire करता है हमारे action को, तो अगर हम advertisement में emotional activities का use करेंगे, यह हम किसी product या brand के साथ emotionally attached है तो वो ज़ादा inspire करता है हमें action लेने में कि हम उस product को खरीदें, interest को ज़ादा create करता है अगर हम emotional activities का use करते है advertisement में, easy to recall रहता है जिस product के साथ हम ज़ादा emotionally attached है उसे बार-बार advertisement के थुरू याद करवाने की जुरूत नहीं पड़ती है अगर हम उसकी कोई नए product की advertisement देखते हैं, तो हम खुदी उस product को असानी से recall कर पाते हैं यह product को memorable और shareable बनाता है कि मतलब हम लंबे समय तक उसे अपने mind में position करके रखते हैं और दूसरे अपने friends, relatives को भी product के बारे में share करते हैं कि यह product अच्छा है disadvantages क्या है emotion की time consumer है क्योंकि culture अलग-लग है हमारे religions अलग-लग है languages अलग-लग है तो काफी deep study करनी पड़ती है कि कौन सा emotion हमें place करना है किस customer या culture के लिए तो काफी time consuming process भी रहता है यह customer message के center को miss कर देते हैं कई बार अगर हम product के साथ emotionally attached है तो हम buy करने को देखते हैं इस बात पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं कि actually message में क्या बातें वो बताना चाहता है कई बार unethical way में हम customer के emotion के साथ play भी कर देते हैं जादा से जादा हम configuration features बताते हैं product में लेकिन reality में वो होते नहीं है और वो customers को mislead करते हैं तो वीडियो आपको कैसा लगा ये comment करके ज़रूर बताएं अगर आपकी कोई query है इस वीडियो या फिर किसी भी topic के लिए तो आप उसके लिए मुझे comment कर सकते हैं मैं वहीं पे आपको reply करके या फिर अलग से वीडियो बनाके आपके साथ share कर दूँगा वीडियो अच्छा लगा तो like करें चैनल को subscribe करें Thank you